हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। अगर आज की रेसिपी आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे channel Kazma cook with Josh को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो चलें रेसिपी स्टार्ट करते हैं। आज हम बनाते हैं बेल से तीन तरह की ड्रिंक। देखिए, इसके लिए हमने दो बेल लिए हैं, वुड एप्पल जिसे कहते हैं, और उसे हम पत्थर पे तोड़ लिया है। चमचे की सहायता से इसका सारा गूदा हम निकाल लेते हैं। देखें इस तरीके से। देखें बेल का रंग कितना पीला है, इससे यही पता चलता है कि बेल हमारा बहुत ही मीठा है। बेल दो तरह के होते हैं, एक का जो छिलका है वो मोटा होता है और एक कागज़ी बेल होता है जिसका छिलका पतला होता है, वो काफ़ी मीठा होता है खाने में, बहुत ही बढ़िया रहता है। देखें इस तरीके से हमने छिलका उतार लेना है। देखें सारा गूदा निकल चुका है। अब इसे हम बड़े बर्तन में ट्रांसफ़र करते हैं। ये बोल हमारा बड़ा है। अब इसमें हम थोड़ा पानी डालते हैं, लगभग चार कप के बराबर, और इसे अच्छे से हम मैश करते हैं। देखें इस तरीके से, चूँकि हमारा जो बेल है वो काफ़ी अच्छा पका हुआ है, इसलिए ये आसानी से मैश हो रहा है। अगर आपका बेल अच्छे से पका नहीं रहेगा तो वो आसानी से मैश नहीं होगा। देखें इस तरीके से हमें छलनी की सहायता से इसे छान लेना है। हमें इसके बीज और फाइबर दोनों को अलग करना है। हम चाहते तो इसे मिक्सर में भी पीस सकते थे, लेकिन पीसने से इसका बीज जो होता है वो कड़वा होता है, वो चूर हो जाएगा और हमारा सारा प्यूरे कड़वा हो जाएगा। इसलिए हमें छलनी की सहायता से ही छानना है। देखें इस तरीके से हमें सारा फाइबर अलग हो चुका है। अब उसे हमने फेंकना नहीं है, उसे भी हमने एक कप पानी डालकर, देखें अब इसमें भी हम एक कप पानी डालते हैं और पानी डालकर इसे अच्छे से मिलाते हैं और इसे फिर से दोबारा से छान लेंगे। देखें इस तरीके से, ताकि इसमें जो बचा हुआ गूदा है वो अच्छे से और भी निकल जाए और सारा फाइबर और जो बीज है वो अलग हो जाए। देखें देखें ये दो बेल से हमारा इतना प्यूरी तैयार हुआ है। अब इसमें हम थ्री कप प्यूरी डालते हैं। सबसे पहले हम बेल शेक बनाते हैं। ये बहुत ही टेस्टी लगेगा, बहुत ही यम्मी, एकदम यूनिक है। आप एक बार ज़रूर ट्राई करें। मैंगो शेक तो बहुत पिए होंगे। अब इसमें थ्री टेबल स्पून इसमें हम शुगर डालते हैं। आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं।
अब इसमें हम चार खजूर डालते हैं। हमने इसका बीज निकाल लिया है, ये हमारा पिन खजूर है। और थोड़ा हम काजू डालते हैं और थोड़ा हम पिस्ता डालते हैं। इससे हमारा जो बेल शेक बनेगा उसका जो टेस्ट है वो और भी बहुत बढ़िया होगा। हम इसमें दो कप दूध ऐड कर रहे हैं। आप चाहें तो थ्री या फोर कप दूध ले सकते हैं। टू पिंच हम इसमें इलायची डालते हैं कूट के। इससे इसका स्वाद बहुत ही बढ़िया आएगा और इसे अच्छे से पीस लेते हैं। देखें इस तरीके से। आप इसमें मिल्क थोड़ा ज़्यादा करके और भी पतला कर सकते हैं। ये हमारा बेल का शेक तैयार है और थोड़ा इस पर हम ड्राई फ्रूट छिड़क देते हैं। देखें इस तरीके से और थोड़ा सजा बजा लेते हैं। हमारा बेल का शेक बनकर तैयार है। अब चलते हैं हम बेल की लस्सी बनाते हैं। इसके लिए हम लेते हैं थ्री कप बेल का प्यूरी। देखें, और इसमें हम दही लेते हैं। ये हमारी जमी हुई दही है, टंगी हुई जिसे कहते हैं। इसका सारा पानी निकाला हुआ है। थ्री टेबल स्पून इसमें हमने चीनी लिया है। आप चाहें तो चीनी कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब इसमें हम काजू डालते हैं थोड़ा और इसमें हम मलाई डालते हैं वन टेबल स्पून और इसे अच्छे से मिक्सर में पीस लेते हैं ताकि ये और भी स्मूथ हो जाए। देखें इस तरीके से। अब इसे भी हम डाल लेते हैं। कितना झटपट बन रहा है। बहुत ही इजी रेसिपी है। आप एक बार ज़रूर ट्राई करें। और इसे भी हमने ड्राई फ्रूट से थोड़ा सजा दिया है इस पर छिड़क कर। अब इसमें हम अमरारा डाल देते हैं ताकि ये लगे कि हम किसी बीच पे बैठ के पी रहे हैं और इसका एंजॉय ले रहे हैं। अब चलते हैं हम शरबत बनाते हैं। इसके लिए हम लेते हैं टू टेबलस्पून हनी, शहद, और हम आइस लेते हैं। आइस इसमें भर के लेते हैं क्योंकि ये बहुत ही ठंडी ठंडी अच्छी लगती है। और इसमें हम फ्रेश पुदीना की पत्ती डालते हैं, थोड़ा उसे अच्छे से तोड़ लेते हैं हाथ से। सात आठ बूंद इसमें हम नींबू का रस डालते हैं। अब इसमें हाफ टी स्पून ब्लैक सॉल्ट डालते हैं, काला नमक। टू पिंच इसमें हम भुना ज़ीरा डालते हैं और इसमें हम थ्री कप वुड एप्पल डालते हैं इसका प्यूरी, और इसे अच्छे से मिक्स करते हैं ताकि ये सब मिल जाए। अब इसे पुदीना से और लेमन स्लाइस से हम इसे गार्निश करते हैं और थोड़ा इसको सजा बजा लेते हैं। इसमें छतरी लगा देते हैं। देखें अमराया लगा के ये कितना प्यारा लग रहा है।
लग रहा है ना कि हम समुंदर किनारे बैठ के इसका मज़ा ले रहे हैं। देखिए हमारा तीन तरह का ड्रिंक तैयार है बेल से। ये झटपट बनने वाली रेसिपी है, एक बार आप ज़रूर ट्राई करें। अगर मेहमान आए हैं घर में तो तुरंत किचन में जाएं और फटाक से ये बना लें और वाह वाही पाएँ, और मेहमान भी खुश, आप भी खुश। बेल का लस्सी, bel ka Sharbat और बेल का मिल्क शेक आपको कैसा लगा है कमेंट में ज़रूर बताएं प्लीज़। और मेरे चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। इंशाअल्लाह आपके लिए और भी अच्छी अच्छी रेसिपी लेके आएंगे। अगर आज की रेसिपी आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और हाँ, सब्सक्राइब करना ना भूलें। इंशाअल्लाह अगली वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। Jai Jawan Jai Kisan. Thanks for watching.